हाई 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 है अज आपके लिए 46 पेसिस का सौकिट सेट लेकर क्या है हूं इस टूल किट की मदद से आप बोल्ट्स, नट्स, स्क्रूज असानी से टाइट और लूस कर सकते हैं इस हैंडी टूल किट को लेक्ट्रीशन, प्लमबर्स, कारपेंटर्स, मेकैनिक्स और बहुत सारे अदर प्रोफेशनल्स जो है यूज कर सकते हैं यह एक हाई क्वालिटी टूल किट है, इसकी सारी असेसरीज जो है क्रोम वेनेडियूम स्टील से बनी हैं जिसकी वज़ा से जल्दी खराब नहीं होती है और सारी असेसरीज जो है क्रोम प्लेटिड है ताकि इसको रस्ट ना लगे इस टूल किट को जो है आप अपने होम और प्रोफेशनल यूज के लिए क्रीज सकते हैं दोस्तों आज इस वीजियो में आपको इन 46 असेसरीज की पूरी डिटेल में जानकारी देने वाली हूं किस तरह से यूज करना यह आपको बताने वाली हूं और यदि आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें बैल नोटिफकेशन को प्रेस कर दें बिना जादा टाइम लेते हुए वीडियो को आगे बढ़ा कि इसके उपर दे रखा है लेकिन मैं आपको खोल करके अंदर अराम से समझाती हूं कवर के अंदर आपको यह रैड कलर का यह बॉक्स है चिस बॉक्स का अंदर आपको सारी असेसरीज मिलती है तो देखिए दोस्तों कितना अरेंज़ट वे में इस बॉक्स को बनाया गया ह आपके सारी सॉकेट्स बहुत ही अच्छे से इसके लिए स्पेस बनाया गया है जिसमें इसको रखा गया है तो अब इसके अंदर आपको क्या क्या मिलता है चली मैं आपको डिटेल में इसके जानकारी दोंगी दोस्तो सबसे पहले जो है यह 21 आप इनको अगर काउंट करेंग सबसे पहले 6 बिट्स जो है यह जो फर्स स्टार्टिंग की जो 6 बिट्स है 1,2,3,4,5,6 तोरेक्स हैड का स्कूरॉड्राइवर बिट्स है तो इसका जो साइज है दिखिए आप इस पर टॉरेक्स हैड का जो है T10, T15, T20, T25, T30, T40 यह जो है इसका साइज है और दोस्तों इसम्हरी पहले चाझ तो इसमाले जो हैं प्रूडक्स इंटरनेशनल मत्रूडक्स सब्से जो फर्ऱ पर टारीICK की जो हैं उनको प्रूद्स जो प्रूद्स के बड़ते हैं तो यह सबस्तों के बात LST दोसे जो है शेक्विरि प्लट्स मिलती हैं सबस्तों है अथ भनाक्ति छे फ्लैट हैक्स बिट्स मिलती हैं यह जैसे हमारे एलन बोल्ट होते हैं उनको खोलने के लिए इस तरह की बीट्स का यूज होता है उसके बाद तीन आपको फिलिप्स हैड की जो है आपको यह बिट्स दी गई है 123 नंबर में जो आपका यह जो स्कुरू जो उते हैं उनको 3 आपको slotted hex bits दे रखी है और उसके बाद यह हमारी special 3 bits है इसको हम बहुते है posi drive bit socket तो यह special screws होते हैं उनको खोलने के लिए bits दी हुई है तो इसमें भी size आपको 1, 2 & 3 number मिलता है तो इस तरह से different types के screws के head होते हैं आप इनकी मदद से जो है खोल सकते हैं दोस्तों आप दूसरी तरफ देखिए आपको जो है यह 13 पीस जो है हमारे को हम अपनी देशी language बोलते हैं गोटियां गोटी तो यह आपको 13 अलग लग size की गोटियां मिलती है इसको हम hexagonal sockets भी बोलते हैं और गोटी के size आप देखिए इसके उपर specified है 4 mm का जो फ्लैट होगा जिस बोल्ट का वो इससे खुलेगा दोस्तो इसमें तीन आपको जो एलन की भी मिली हुई है तो कुछ आपको छोटे screws होते हैं चोटी एलन की होती है तो इनकी मदद से जो है आप उनको खोल सकते हैं यह जो है रैचेट है तो इसमें जो है आप जब गोटी से आपको बोल्ट चड़ाना है hexagonal बोल्ट या खोलना है तब आप इसको यूज करेंगे किस तरह से यूज करना वह मैं आपको बताऊंगी यह हमारा universal socket joint है इसको किस्तरा से लगाएंगे यह भी मैं आपको दिखाऊंगी आगे detail में दो हमें यह extensions दे रखी है जब हमें यूज करना है screwdriver का length बढ़ाना है आप यह देखिए आपको यह screwdriver भी है इसको six inch spinner भी बोलते हैं और हम इसको as a screwdriver भी बोल सकते हैं उसका spindle है तो जो हमारी bit है वो हम इसमें use करते हैं इस तरह से यह देखिए यदि आपको length बढ़ाना है तो आपको जो है दो extensions दी ओई हैं यह 50 mm की extension है और यह 101 funk extension तो यह आप इसके आगे लगा करकर के इसको भड़ा करके अप इसको यूस कर सकते है तो चुश कर सकते हैं तो इसका यह lenght extend हो जाता यदि कम length increase करना 50 mm का तो आप यह बड़े बढ़े ब़ल सकते हैं तो इसको हम extension rods बोलते हैं और इसके बाद आपको एक फ्लेक्सिबल extension बार भी दिया हुआ है तो यह flexible extension rod है जैसे कहीं पर आपको flexibility चाहिए अंदर डालने के लिए तो screwdriver का अगर straight यह रहेगा तो यह band नहीं हो सकता है इसमें एक ही आप अंदर डाल करके इस तरसी flexible होती है तो आपको जो है यह bolt screw easily खोल देगा तो मैं लगा करके भी दिखा देती हूं यह दिखिए मैंने इसके आगे लगा दिया और यह इसके आगे जो है इसको टाइट लूस कर सकते हैं यह देखिए इसके लिए बहुत ही यूसफुल है और उसके बाद आप देखिए इसमें यह एक हमारा जो है इतना है जैसे हमार को गुछ किष सकते हैं तो इसको कर सकते हैं तो जैसे-दे में दृश्चा सब्सक्राइब ना ळिसे शर्यक्त्षिन कर सकते हूं ये हमारा यूक्त है यह इसके बाद आपको जो है एक एडेप्टर दिया हुआ है यदि आप इन गोटियों को लेक्ट्रिक ड्रीमशीन में चलाना चाहते हैं तो यह वाले इटेश्मेंट कैसे लगाने मैं आपको दिखाऊंगी तो मैं जब यूज करूंगी तब आपको दिखाती हूं तो चलिए मैं इसके अंदर पुरा फ्ट हो जाता है इस तरह से वाला सॉकेट लगेगा तो मैं जो है आपको दिखाते हूं किस तरह से हम इसको यूज करेंगे तो यह मैंने जो अपना स्पीनर हैंडल है इस पे गोटी को लगाया और यह दिखिए मैंने वूड पे एक फिलिप हैड स्कू इसको हम खुलेंगे इस तरह से देखिए आप इसको जो है खोल सकते हैं और दोस्तों यह दिया आपको लगाना है इसको आप जो है इसमें भी यूज कर सकते हैं अलेक्ट्री मशीन में अगर आपको चलाना चाहते हैं तो मेरे पास जो है कोडले स्कूर्ड्राइवर है तो स्कूर्ड्राइवर बिट होल्डर है इसको मैं इसके अंदर लगाऊंगी अब हम जैसे एलेक्ट्रिकली भी इसको यूज कर सकते हैं स्कूर्ड्राइवर सॉकेट्स को तो हम बुड्र पे आपको स्कूरू लगा करके दिखाते हैं इस तरह से जो हम इन शौकेट्स को कि इलेक्ट्रिक या और लेस्कूर्ड्राइवर में भी यूज कर सकते हैं तो दो, यह क्रोड्रेस का मैंने जो है कॉड्यस बारा वॉल्ट के हैं सा दो बैटरीज और एक चार्जर आता है फास्ट चार्जर बहुत रिजनेबल प्राइस पे यदि आप यह कॉडले स्कूर्राइवर भी लेना चाहते हैं तो इसको भी ले सकते हैं बहुत अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्स होते हैं जो मैं इसको यूज कर रहे हूं अभी किसा है उतकती है हम इसको प्रैस करते है और यह रेचेट में अब लग जाती है तो रहे हैार यह को है नो पर इस नहीं और यह रैचट में भी लग जाती है और रैचट में इसको लगा दिया है तो यह आपको दे रखा है इससे हम clockwise, anti-clockwise movement करते हैं इसके अभी देखिए मैं clockwise गुमारी हूँ और इसको जब मैं दूसरे तरफ मोग कर दूँगी तो यह anti-clockwise गुमेगा तो यह मैंने जो है यहां लगा रही हूँ और मेरी फस रहा है तो यह एक्सटेंशन जो हमें मीटती है साथ में यह एक्सटेंशन हम लगा खरके इसको कैसे उज़कर आपको दिखाऊंगी आपको अब बिना ज्यादा ताकत लगाए इस्टेट की मदश से हम बहुत इसाने से जो है यह टाइट ब कि इस तरह के बोल्ट हमारे ज़ो है आप असानी से बोल्ट इसको से खोल सकते हैं और मैस को अप्चणा करके भी दिखा देती हूं एक आप देखे इसली यह टाइट हाएगा तो जो ही hexagonal sockets है, different different sizes की है, तो यह ratchet पे लगा कर कि हम इसको use करेंगे, तो जो भी आपका hexagonal bolt होगा, वो उसके लिए आपकी use होगा, आप देखिए, इसमें hex बना हुआ है, इसमें hexagonal nut है, या आपका bolt है, तो उसे खुलेगा, तो अब मैं आपको दिखाती है, जैसे मेरा य ratchet पे इसको लगा दिया है, और यह पूरा इसके अंदर fit हो जाएगा, आप देखिए, तो यह पूरा fit हो गया है, और इस तरह से आप इसको move करके खोल सकते हैं, पर मैं खुलूंगी नहीं क्योंकि मेरा rag जो डिससेंबल हो जाएगा, तो जस्ट आपको दिखाने के लिए, कि यह hexagonal sockets इस तरह के bolts के head पे लगती है, तो different size के bolts होते हैं, जिनमें हम यह sockets यूज करते हैं, दोस्तो आपको पता ही है, जहां पर भी आपके छोटे-छोटे allen keys लगी होगी, उसको खोलने के लिए आप इनको यूज कर सकते हैं, उसके बार हमारा यह universal joint holder है, दोस्तो इसको ह प्राइवर नहीं जाता यह हमारा हाथ नहीं पहुंचता वहां पे तो हम इसकी मदश से वहां पे बहुत ही असानी से angle में screws खोल सकते हैं, इस तरह से हम लगाएंगे और इसके आगे हम इसको fit करेंगे, ठीक है, और इसके आगे हम socket लगाएंगे, यदि हमें hexagonal bolt खोलना है, तो इसके आगे, आप socket लगाएंगे, इस तरह से एसका एंगल में, जिस भी एंगल में आपको इसको डालना है इस तरह से आप डाल करके खोल सकते हैं, आप Escrow driver socket लगा सकते हैं, और hexagonal socket लगा सकते हैं, दोस्तों यह जो हमारा T-Bar है T-Bar जैसे कि आपको कहीं बरी ज़्यादा ताकत लगानी पड़ती है और इस तरह से आपको खोलना यह मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ तो इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं इसके साथ भी लग जाती है दोस्तों कैसा लगा आपको यह सौकेट से बहुत ही रीजनेबल प्राइस है आप इसको असानी से क्रीज सकते हैं इसका लेटेस्ट प्रैस से आप जाना चाहते हैं तो मेरा आप मुझे वट्साइब पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं इस प्रोड़क्ट की दिलीवरी जो है मैं आपको आल ओवर इंडिया दे सकती हूँ यदि इससे रिलेटेड कोई और इंकोई दी है तो आप अपने इंकोईरी कमेंट बॉक्स के टाइट कीजिएगा मैं इसका जवाब आपको जल्दी से जल्दी देने की कोशिश करूँगी तो थैंक यू फ्रेंड्स एव नाइस जेए बी सेफ टेक कियर बाबाई